मित्रों, आज का जो हिंदी का समीक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा का प्रश्न पत्र है उसका हल लेकर हम उपस्थित हुए हैं। तो देखते हैं इसका हल क्या होगा और मुझे उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, आपने बहुत अच्छा पेपर किया होगा। और हिंदी जो साथी मेरे चैनल से जुड़े थे और अमोघ श्रृंखला आपने देखी होगी या फिर मेरे नोट्स के वीडियो जो मैंने डाले थे उनमें साठ के साठों प्रश्न आप देख सकते हैं। आप लोग खुद बताइए मुझे कमेंट बॉक्स में कि साठ में से कितने प्रश्न आपको मेरे यूट्यूब चैनल से, जैसे एक प्रश्न है अपर्णा वाला, मैंने उसकी व्याख्या जो है एक जगह पर कहीं पर की है कि अपर्णा किसका पर्याय है, ठीक है। ये तो इस प्रकार से बताइए आप लोग कि कितने प्रश्न मेरे पढ़ाए हुए आए या फिर जिसकी मैंने व्याख्या की थी। चलिए प्रारंभ करते हैं इसका हल। जो साथी नए जुड़े हैं वो आगे के लिए, आगे की समीक्षा अधिकारी परीक्षाओं और अन्य परीक्षाओं के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें और अपने मित्रों के मध्य शेयर करें। चलिए प्रारंभ करते हैं ये हिंदी प्रश्न पत्र का हल। इसके पहले जो जीएस का प्रश्न पत्र है वो थोड़ा कठिन आया है और जिसने जीएस के प्रश्न में, प्रश्न पत्र में भले आपके थोड़े अंक कम हो गए हों, लेकिन यदि हिंदी में आपने अट्ठावन साठ कर दिए हैं तो आप, आपका यहाँ से आप प्री अवश्य क्वालिफाई होंगे। चलिए प्रारंभ करते हैं। पहला देखते हैं, एक वाक्य में विशेषण अशुद्ध है, तो यहाँ पहचानना है कौन सा विशेषण अशुद्ध है। देखिए सुंदरी लड़की नहीं होता है, सुंदर लड़की ठीक है, सुंदर लड़के ठीक है, सुंदर लड़का ठीक है, तो पहले का उत्तर ए हो जाएगा। आगे चलते हैं, इसका उत्तर ए हो गया। ये कौन सी सीरीज है मुझे नहीं पता है, एक मित्र ने मुझे भेजी है तो मैंने इसका इस पर ही वीडियो बनाना प्रारंभ कर दिया। दूसरा देखते हैं, हुतासन किसका पर्यायवाची है। मैंने कई बार बताया, हुत, हुत शब्द का अर्थ मैंने जो अमोघ श्रृंखला है उसमें बताया था। हुत क्या होता है, आहुत से बना है, और असन, हुत धन असन, असन माने होता है भोजन, तो जो आहुति दी जाती है भोजन की वो किसकी होती है, वो अग्नि की होती है। तो हुतासन किसका पर्यायवाची है, अग्नि का पर्यायवाची है। तीसरा देखते हैं, जो तोला जा सके उसके लिए एक शब्द है परिमेय, ठीक है। क्या जिसकी जो तोला जा सके उसके लिए क्या है, परिमेय। परिमेय का विलोम है अपरिमेय, अनुमेय से कोई अर्थ नहीं है। विनिमय, विनिमय का अर्थ होता है लेन देन या आदान प्रदान, तो यहाँ पर इसका कोई संबंध नहीं है। तीसरे का उत्तर सी हो जाएगा। आगे देखते हैं चौथा, बिजली का पर्यायवाची है, ठीक है। बिजली किसका पर्यायवाची है, बिजली का पर्यायवाची क्या है, देखिए सरवरी, मैंने बताया था सरवरी रात का पर्यायवाची है, विभावरी सरवरी इस प्रकार से जो है रात का पर्यायवाची। तनया बेटी को कहा जाता है, दामिनी बिजली का है, रमणी रमणी स्त्री को कहा जाता है, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, बिजली का पर्यायवाची है दामिनी। कौन सा, इसका डी उत्तर हो जाएगा। आगे देखते हैं पांचवा, पांचवा प्रश्न है, जो युद्ध में स्थिर रहता हो, सॉरी जो युद्ध में स्थिर रहता हो इसके लिए एक शब्द कौन सा है, इसके लिए एक शब्द हो जाएगा युधिष्ठिर, ये वाला, यानी पांचवे का सी सही है, युधिष्ठिर। छठा देखते हैं, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है, बहुत ही आसान प्रश्न है, और इसका हो जाएगा छठे का सी वाला, यानी परीक्षा, ये शुद्ध है। चंचरीक, रामचरितमानस का हम उदाहरण दिया करते हैं आपको, आपने सुंदरकांड पढ़ा होगा तो उसमें है गुंजत चंचरीक मधुलोभा, ठीक है। चंचरीक किसका पर्यायवाची, भ्रमर का, भ्रमर का पर्यायवाची क्या है, चंचरीक है, इसका उत्तर भी हो जाएगा। आगे देखते हैं आठवां, चौथा का तत्सम है। अब मैंने अच्छे से पढ़ाया है अमुक श्रृंखला में, देखिए चौथा का तत्सम चतुर्थ है, चतुर्थ का नहीं है, चतुष्पद चौपाया हो जाएगा, चतुर्थ का आठ।
ये दूसरा कुछ हो जाएगा, चतुष्क ये भी नहीं है, तो इसका क्या हो जाएगा? चतुर्थ, चौथा का, इसका डी उत्तर सही है। इनमें हस्ती के शब्द का तत्सम है, बहुत ही लंबी चर्चा हुई है साथियों में हस्ती और हस्ती में, ठीक है। और मैंने बताया था हस्ती जो है वो हाथी का तत्सम है, ठीक है। आवर्तक का विलोम शब्द है, दसवां जो प्रश्न है इसमें आवर्तक, तो आवर्तक का विलोम शब्द है अनावर्तक, ठीक है। आवर्तक का विलोम शब्द क्या है? बी वाला अनावर्तक। ग्यारह देखते हैं, वह कवि जो तत्काल कविता करे, इसका सही उत्तर हो जाएगा आशु कवि। क्या हो जाएगा? आशु कवि। मैंने बहुत बार समझाया आपको आशुतोष, आशु का अर्थ क्या होता है? आशु माने शीघ्र, तोष माने संतुष्ट होने वाले, यानी शिवजी। आशु कवि, ऐसा कवि जो तुरंत कविता कर दे, ठीक है। इस प्रकार से कई शब्द बना के मैंने इनकी व्याख्या करके मैंने बताया था कि यदि कोई मैं, मैं जो समझाता हूँ उसको आप अच्छे से अगर समझ लेंगे तो आपके दिमाग में दीर्घ काल के लिए बैठ जाएगा, फिर आपको बार बार रटना नहीं पड़ेगा इसको आशु का अर्थ क्या है कवि का, एक बार समझ लीजिए बस दिमाग में बैठ गया। आगे देखते हैं निम्न में से कौन सा तद्भव शब्द है। यहाँ पर तद्भव जो है दाढ़ी है, दाढ़ी का होता है दंष्ट्रिका, क्या होता है? दंष्ट्रिका, ऐसे होता है, ठीक है। मैंने दाढ़ का और दाढ़ी का दोनों का बताया था तुलना करके, जो अमोघ श्रृंखला है उसमें जो कंफ्यूजन वाले वर्ड है उनको हमने साथ साथ लिखकर उनकी व्याख्या की थी। तो दाढ़ी जो है तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है दंष्ट्रिका। आगे देखते हैं जो किसी विषय का ज्ञाता हो, इसके लिए एक शब्द है विशेषज्ञ। क्या हो जाएगा? विशेषज्ञ। अभिज्ञ का अर्थ आपको पता है, विशिष्ट का भी पता होगा, चैतन्य का भी पता होगा। इसका उत्तर क्या हो जाएगा? डी वाला, यानी जो किसी विषय का ज्ञाता हो विशेषज्ञ। निम्नलिखित में एक वर्तनी शुद्ध है। देखिए नूपुर, मैंने ढाई सौ वर्तनी शुद्धि जो अमोघ श्रृंखला में कराई थी उसमें दो या तीन वर्तनी जो है यहीं से है। स्मरण तो बहुत आसान है, देखिए क्या होता है, स्मरण होता है। परिस्थिति कैसे होता है? परिस्थिति, ठीक है, परिस्थिति ऐसे लिखा जाता है। ये ये गलत हो गई, स्मरण भी गलत है, नूपुर भी गलत है, क्योंकि नूपुर ना में बड़ों की मात्रा लगती है और पा में छोटों की, यहाँ पर क्या है उल्टा है, ठीक, ये भी गलत हो गए। शुद्ध वर्तनी कौन सी है? कवयित्री। ये मुझे लग रहा है हर परीक्षा में आता है। कवयित्री जो है वो शुद्ध वर्तनी है। अपर्णा, मैंने एक टेस्ट सीरीज में इसकी व्याख्या की थी। अपर्णा, माता पार्वती ने पत्ते तक खाने छोड़ दिए थे शिव जी के वियोग में या मनाने के लिए, तो पार्वती जी का पर्यायवाची अपर्णा है, तो इसका उत्तर डी होगा, ठीक है। मैंने एक टेस्ट सीरीज में इसकी व्याख्या की और मैंने समझाया है, मैंने ये प्रश्न डाला था वहाँ पर। आगे देखते हैं सोलहवां प्रश्न, सब कुछ जानने वाला, इसके लिए हो जाएगा सर्वज्ञ, सी हो जाएगा इसका उत्तर। सदाचार का विलोम क्या है? सदाचार का विलोम है कदाचार, ठीक है। सदाचार का विलोम क्या है? कदाचार हो जाएगा, इसका बी उत्तर सही है। इसके बाद जिसकी विशेषता बताई जाए उसे क्या कहते हैं? उसको क्या कहते हैं? विशेष कहते हैं, ठीक है। यानी संज्ञा या सर्वनाम जिसकी विशेषता बताई जा रही हो उसको विशेष कहते हैं, ठीक है। जिसकी विशेषता बताई जाए उसे विशेष कहते हैं, इसका उत्तर बी हो जाएगा। उन्नीसवां देखते हैं, बिना पलक झपकाए, ठीक है। मैंने अमोघ श्रृंखला में अनिमेष और निर्निमेष इनको साथ साथ लिखा है और समझाया भी था, आप लोग देखिए वो वाला वीडियो। निर्निमेष कहते हैं, ठीक है। पांडु शब्द विशेषण के दृष्टि से है, तो मेरे हिसाब से इसका उत्तर दोनों है, विशेषण और विशेष्य दोनों है। पांडु से जब ये विशेषण के रूप में है तब पांडु रोग आप कह सकते हैं, पांडु रोग, ठीक। पांडु रोग पीलिया को कहा जाता है। ऐसा माना जाता है कि पहली बार ये पांडु कि उन्हीं, उसी कुल में से ही इसका उद्भव हुआ था। तो पांडु रोग, कौन सा रोग? पांडु रोग, ठीक है। तो पांडु जो यहाँ पर विशेषण के रूप में प्रयोग हुआ है, लेकिन यदि विशेष के रूप में प्रयोग होगा तो पांडु का बन जाएगा पांडव। क्या बन जाएगा? पांडव। तो ये दोनों रूप में प्रयुक्त हो सकता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा सी। आगे देखते हैं, निम्न से कौन सा तत्सम शब्द है? तत्सम, ठीक है, यानी तद्भव नहीं है, ठीक है। पंद्रह गलत लिखा है, ठीक है, आप लोग बताइए तो पंद्रह का तत्सम क्या होगा? पंख, पंख का क्या होता है? पक्ष। पंगत, पंगत ये भी क्या है? तद्भव है। यहाँ पर एक ही तत्सम है पंक्ति, और वो भी किसका? पंगत का। पंगत का तत्सम पंक्ति है, यानी बहुत ही आसान बना दिया, एक ही प्रश्न में तद्भव तत्सम दोनों रख दिए, जबकि ऐसा नहीं करना चाहिए था, थोड़ा इसको और जटिल की तरफ ले जाना चाहिए था। तो इसका पहला पहला ए उत्तर सही है, तत्सम शब्द क्या है? पंक्ति। आगे देखते हैं बाईसवां, निम्न में से सॉरी उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति, तो इसके लिए एक शब्द क्या है? रिक्त। मैंने अमुक श्रृंखला में कराया है, क्या है? रिक्त, धरोहर नहीं होगा, उत्तराधिकृत भी नहीं होगा, परिसंपत्ति भी नहीं, एक शब्द क्या है? रिक्त। आगे देखते हैं, कोई आदमी आया है, इसमें क्या है? निश्चयवाचक भी नहीं होगा, संबंधवाचक भी नहीं है, प्रश्नवाचक भी नहीं है, कोई आदमी अनिश्चयवाचक, यानी निश्चय नहीं है कौन आदमी, कोई आदमी, तो इसका उत्तर ए हो जाएगा। निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम शब्द है, विकल्प है जोगी, ये भी नहीं है, जमाई मैंने बताया है, जमाई का क्या होता है और जमाता का क्या होता है, दोनों को बताया है, दोनों ही तद, तद्भव हैं। जोबन ये भी नहीं, और देखिए यहाँ पर भी वही गलती, जोबन और यौवन पास पास रख दिए, तुरंत पहचान में आ जाएगा कि ये तद्भव है और इसी का तत्सम ये है, ठीक है। तो चौबीस का डी वाला इसका उत्तर सही है, क्योंकि ये तत्सम शब्द है यौवन। अगला देखते हैं पच्चीसवां, निम्नलिखित में से किस शब्द की वर्तनी अशुद्ध है? तो इसमें याज्ञवल्क्य, इसकी वर्तनी अशुद्ध है, क्या होगी? याज्ञवल्क्य, अंत में या बनता है, आदि का आदि ला बनती है, तो ये वर्तनी अशुद्ध है, बाकी तीनों शुद्ध हैं, सदृश, ग्रहिणी, हस्तक्षेप, ये तीनों शुद्ध हैं। मैंने ये अमुक श्रृंखला में भी कराया है, उसके पहले जो अपने नोट्स बनाए थे उसमें भी बताया था। आगे चलते हैं, तो पच्चीसवें का ए उत्तर सही हो गया। आगे देखते हैं, निम्न निम्न निम्नांकित में से तद्भव शब्द चुनिए, ठीक है, क्या चुनना है? तद्भव, बलवान, चमचा, आसमान, तीनों ही तत्सम है। बांझ, बांझ का क्या होता है? वंध्या, ठीक है, बांझ का तत्सम वंध्या हो जाएगा, तो ये तद्भव है, इसका उत्तर छब्बीस का बी है। आगे देखते हैं, पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द नहीं है। यदि आपने नहीं नहीं पढ़ा होगा तो आपने प्रश्न गलत कर दिया होगा, मुझे पूरी उम्मीद है। इला जो है पर्यायवाची है, पर्यायवाची वीडियो में बताया था मैंने। अचला पर्यायवाची है, अवन पर्यायवाची है, और जो मेरी टेलीग्राम पर, टेलीग्राम जो हमारा चैनल है उस पर जो प्रश्नोत्तरी प्रतिदिन होती थी, उसने पर्यायवाची वाले शब्द में कई बार मैंने अचल अचला में आपको कंफ्यूज किया है। तो ये इसलिए कंफ्यूज किया था कि परीक्षा में आए तो आप अच्छे से हल कर लें, और मुझे उम्मीद है कि आप तुरंत पहचान गए होंगे और मुझे मेरी याद जरूर आई होगी, सर ने प्रश्न कराया था। अचल जो है वो पर्वत का पर्यायवाची है और अचला किसका है? वो पृथ्वी का है। तो यहाँ पर उत्तर क्या हो जाएगा? कौन सा पर्यायवाची पृथ्वी का नहीं है? अचल, क्योंकि ये पर्वत का पर्यायवाची है। गौरव का विपरीतार्थक शब्द है, गौरव का लाघव है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से एक वाक्य जो शुद्ध है, मैं बार बार एक पुस्तक की आप लोगों को रिकमेंड करता था, वासुदेव नंदन जी की, और आप लोग देखेंगे ये चारों ही वाक्य वासुदेव नंदन जी की पुस्तक में दिए हुए हैं और मैंने भी कराए हैं। उसने मुक्त हंस से बड़ाई की, ये बिल्कुल ठीक वाक्य है। नहीं नहीं सॉरी, ये गलत है। मुक्त हस्त, मुक्त मुक्त कंठ से नहीं होता है, जहाँ पर मुक्त हस्त मुक्त लगा है तो से नहीं लगेगा। ये वाला इसका ठीक है, बी वाला विकल्प इसका ठीक है। कौन सा? बी ठीक है। समस्त प्राणी मात्र का कल्याण करो, ये भी गलत है। आपकी आयु, आयु नहीं होगा, उम्र या अवस्था होता है। <clears throat> मैंने जो अमुक श्रृंखला वाला वाक्य वाला वीडियो कराए हैं उसके, उसमें मैंने बताया है कि जब आयु क्या होती है और उम्र क्या होती है। अगर अभी व्याख्या करने बैठेंगे तो फिर वीडियो लंबा हो जाएगा। <clears throat> तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? बी वाला। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से विशेष शब्द है विपन्न। विपन्न क्या है? विशेषण है। विशिष्ट विशेषण है। वादी विशेषण है। मानस, मानस का विशेषण बनता है मानसिक। ये प्रश्न पहले भी आया था और इस बार भी आया। कई साथियों ने इस पर चर्चा की, सर मनस होता है या मानस होता है? तो मानस जो है वो विशेष शब्द है और इसका विशेषण होता है मानसिक। तो कौन सा शब्द विशेष है? मन, आ, मानस। तो इसका उत्तर हो जाएगा डी। इकतीसवां देखते हैं, एक की वर्तनी अशुद्ध है। तो देखिए अधिकार, मैंने कई बार इस, इसका प्रैक्टिस कराई है। अधिकार में एक प्रत्यय लगाएंगे तो बताया था मैंने आधिकारिक, क्या हो जाएगा? आधिकारिक, इस प्रकार से, ठीक है। तो इसकी शुद्ध वर्तनी कौन सी हो जाएगी? इकतीस की बी वाली। आगे देखते हैं, सौ गुना लंबा। देखिए जहां पर गुना की बात आ जाए वहां पर प्रश्न आपका हो गया आवृत्ति वाला। एक गुना, दो गुना, तिगुना, चौगुना, क्रमवाचक भी नहीं, संपूर्णतावाचक भी नहीं, गणनावाचक भी नहीं, ठीक है। गणनावाचक तो पहला, दूसरा, तीसरा, इस प्रकार से। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सी, यानी सौ गुना लंबा का सही उत्तर हो जाएगा सी, आवृत्तिवाचक। तिमिर का पर्यायवाची है, आपको यहाँ पर तिमिर का पर्यायवाची बताना है। तिमिर माने होता है अंधकार, तो अंधकार का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? प्रकाश नहीं है, सूर्य नहीं है, रात्रि नहीं है, क्या हो जाएगा? अंधकार। अंधकार दिया ही है, तिमिर माने अंधेरा होता है, ठीक है। आगे चलते हैं, देखते हैं इसका विलोम उत्तर क्या हो जाएगा, तैंतीसवें का डी वाला। अमृत का विलोम है, अमृत का विलोम बताना है आपको, ठीक है। अमृत यानी जिसको बोलते हैं आप पीयूष कह सकते हैं या ठीक है। अमृत का विलोम क्या हो जाएगा? विष हो जाएगा। बहुत ही आसान प्रश्न है, अमृत का विलोम विष हो जाएगा, डी वाला। इसके बाद यहाँ पर चार वाक्य दिए हैं, पहचानना है आपको कौन सा वाक्य शुद्ध है। तो देख लेते हैं, बाघ और बकरी एक घाट पर पानी पीती हैं, गलत है, क्या होगा? पीते हैं। वासुदेवानंद जी की पुस्तक में दिया हुआ है, पीते हैं। उन्होंने इस बात पर आपत्ति प्रकट की, नहीं गलत है, प्रकट प्रकट नहीं होगा। उन्होंने इस बात पर आपत्ति की, ये होगा शुद्ध वाक्य। तमाम देश भर में यह बात यह बात फैल गई, तो तमाम का प्रयोग नहीं होगा, देश भर में यह बात फैल गई, ठीक है। तमाम का प्रयोग यहाँ पर अनावश्यक रूप से है, तो यहाँ पर तमाम नहीं होगा, प्रकट नहीं होगा और पीती नहीं होगा, पीते होगा। तो इस प्रकार से इसका पहला वाक्य जो है वो बिल्कुल शुद्ध है। उस जंगल में प्रातःकाल का दृश्य बहुत ही सुहावना होता था। अगर यहाँ पर दिया होता उस जंगल में प्रातःकाल के समय का दृश्य बहुत ही सुहावना होता था, तो ये गलत हो जाता, लेकिन यहाँ पर के समय नहीं लिखा है तो ये उत्तर बिल्कुल ठीक है और इसका पहला वाक्य शुद्ध है। आगे देखते हैं, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है।
पूजनीय बहुत बार बनता है, या तो पूज्य लिखिए या पूजनीय लिखिए, ये दोनों शुद्ध हैं, लेकिन पूजनीय यदि लिख दिया तो ये हो गया अशुद्ध, ठीक है, अशुद्ध है। प्रामाणिक बिल्कुल शुद्ध है, प्रमाण और एक प्रत्यय लगा देंगे इसमें जब, तो क्या बन जाएगा? प्रामाणिक, ये शुद्ध है। तत्कालिक नहीं होता है, तात्कालिक होता है, तत्काल में एक लगा है तो इसमें बड़ा की मात्रा हो जाती है। पैतृक कैसे लिखा जाएगा? नीचे री लगेगी, देखिए पैतृक संपत्ति बोला जाता है जो, ऐसे लिखा जाएगा, ये शुद्ध है, ये भी शुद्ध है, तो ये तीन अशुद्ध हो गए, प्रामाणिक ठीक है। घोड़ा का उपयुक्त तत्सम है, तो घोड़ा का तत्सम शब्द घोटक होता है, मैंने बताया आपको। अश्व, तुरंग और बाज ये पर्यायवाची हैं, और आपको ध्यान देना है कि क्या पूछा जा रहा है, तत्सम पूछा गया है। तत्सम और पर्यायवाची में अंतर होता है, मैंने इसलिए कहा था प्रश्न को अच्छे से पढ़ना है आपको। तो तत्सम शब्द इसका क्या हो जाएगा? घोटक हो जाएगा। जिन लोगों ने अश्व, तुरंग या बाज लगाया उनका गलत है, तत्सम इसका शुद्ध शब्द घोटक ही है। आगे देखते हैं अनुरक्ति। अनुरक्ति का विपरीतार्थक शब्द है, अनुरक्ति का क्या हो जाएगा? विरक्ति। देखिए कौन सा विकल्प है? सी वाला, यानी अनुरक्ति का विरक्ति हो जाएगा इसका विपरीतार्थक। अगला देखते हैं उनतालीसवां, करपट का तद्भव रूप है, तो करपट का क्या है? कपड़ा, बहुत ही आसान है। कपूर का मैंने बताया था कर्पूर होता है। आधुनिक का विलोम शब्द है, देखिए आधुनिक, समीचीन, अर्वाचीन और समसामयिकी, इन तीनों के अर्थ हैं आधुनिक ही, इन तीनों का अर्थ ही आधुनिक होता है। अर्वाचीन, अर्वाचीन का विलोम प्राचीन होता है, तो आधुनिक और अर्वाचीन समानार्थी हो गए, तो आधुनिक का विलोम शब्द हो गया प्राचीन। इसका सी वाला विकल्प सही है, आधुनिक का विलोम शब्द प्राचीन है। वसुधा का पर्यायवाची शब्द है शर्वरी, मैंने अभी बता दिया। पयस्विनी, आप लोग बताइए पयस्विनी किसका पर्यायवाची है? मैंने बहुत बार पढ़ा है, शर्वरी रात का पर्यायवाची होता है। धेनुका ये कोई शब्द होता होगा, मुझे नहीं पता इसका अर्थ क्या है। विपुला ये इसका पर्यायवाची है। वसुधा का पर्यायवाची शब्द क्या है? विपुला। विपुला शब्द जो है वो वसुधा का पर्यायवाची है। आगे देखते हैं, प्रताप सिंह का घोड़ा काला है, इसमें कौन काला शब्द विशेषण के जिससे है, तो मैंने बताया था दो प्रकार से होते हैं, विशेष विशेषण होते हैं और दूसरे विधेय विशेषण होते हैं, ठीक है। तो विधेय विशेषण जो है ये है, क्यों? क्योंकि इसमें घोड़ा काला यानी विशेषण जो है वो विशेष के बाद प्रयुक्त हुआ है। मैंने जो विशेषण का पहला वाला वीडियो बताया है उसमें दो दोनों कैटेगरी का समझाया अच्छे से, मेरी गाय काली है इस प्रकार से जो है मैंने बताया था, ठीक है। तो घोड़ा काला है तो इसमें हो जाएगा विधेय विशेषण, कौन सा वाला है? सी वाला है। अनुग्रह, अनुग्रह का विपरीतार्थक शब्द यानी विलोम क्या हो जाएगा? विग्रह। अनुग्रह का क्या होगा? विग्रह। आगे देखते हैं चोर, चोर का पर्यायवाची मैंने मूसक इस प्रकार से खनक, कुंभिल बहुत बार प्रयास आपको इसका अभ्यास कराया है, तो क्या हो जाएगा इसका उत्तर? खनक। धूसर किसका होता है आप लोग बताइए, मैं चलिए मैं बता देता हूँ, धूसर जो है गधा का पर्यायवाची होता है। उदक, ये बताइए आप लोग उदक किसका पर्यायवाची है। आगे देखते हैं देखते हैं इनमें से शुद्ध वर्तनी का शब्द है रचयिता, बिल्कुल अशुद्ध है, ऐसे लिखा जाता है रचयिता, रच आगे ऐसे लिख दिया जाएगा और यीता लिख दिया जाएगा। चिन्ह गलत है, क्यों? क्योंकि चिन्ह ऐसे लिखा था, आधी हा बनती है। अनुकूल, अनाधिकार नहीं होता है, अनधिकार होता है। शुद्ध वर्तनी क्या है? अनधिकार। आप जो अमोघ श्रृंखला है उसमें देख सकते हैं। तो यहाँ पर शुद्ध शब्द क्या हो गया? अनुकूल शुद्ध है और बाकी अन्य तीन अशुद्ध हैं। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द है। देखिए गयंद और वानर तो मेरी, मैं पुष्ट करता हूं कि बिल्कुल ये तद्भव शब्द हैं, लेकिन सॉरी तत्सम है, ये तत्सम है दोनों। लेकिन यहाँ पर अंगी और अंगना, तो यहाँ पर अंगी शब्द जो है अंगीकरण, अंगीकार करना, इस प्रकार से मुझे लग रहा है, तो ये भी तत्सम है। लेकिन अंगना जो है, अंगना का आंगन होगा। अंगना जो है आप लोग जो अपने देसी भाषा में उसको अंगना बोला जाता है, उसका तत्सम आंगन बन जाएगा। तो अंगना जो है वो तद्भव शब्द है। अब देखना पड़ेगा आयोग क्या मानता है। मेरे हिसाब से इसका उत्तर पैंतालीस का ए ही होगा, अंगना ही तद्भव है। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किन विलोम शब्दों का एक सही युग्म है? कौन सा जो है विलोम शब्दों का एक सही युग्म है? अवर्षण अनावर्षण बिल्कुल गलत है। आदृत तिरस्कृत, ये कोई इनका जोड़ नहीं है, आदृत अनादृत होता है और पुरस्कृत का तिरस्कृत होता है। गणतंत्र जनतंत्र समानार्थी हैं। आपत्ति, आपत्ति का विपत्ति, मैंने बताया था आपत्ति का विलोम क्या होता है? संपत्ति और विपत्ति दोनों होते हैं, तो आपत्ति का विपत्ति यहाँ पर बिल्कुल ठीक है। सैंतालीस का ये सही है। इसके बाद आगे देखते हैं अड़तालीस, जिसकी आशा न की गई हो। ठीक है, देखिए मैंने बताया था प्रत्याशित और अप्रत्याशित दोनों का अर्थ क्या होता है। जिसकी आशा न की गई हो इसके लिए सही उत्तर हो जाएगा बी वाला, यानी अप्रत्याशित। आगे देखते हैं उनचासवां, इनमें से प्रथम का उपयुक्त विपरीतार्थक शब्द है। प्रथम <clears throat> देखिए प्रधान और गौण, ये देखिए एक ही उसमें दोनों विकल्प विलोम रख दिए गए। प्रधान और गौण जो है ये एक दूसरे के विलोम शब्द है। प्रत्यक्ष का अप्रत्यक्ष होता है। प्रथम का विपरीतार्थक शब्द अंतिम होगा। क्या होगा? प्रथम का अंतिम। अगला देखते हैं पचासवां, जो ईश्वर में विश्वास रखता हो उसके लिए क्या हो जाएगा? आस्तिक। आस्तिक जो विश्वास रखता है और नास्तिक जो विश्वास नहीं रखता है। कम बोलने वाला क्या हो जाएगा? मितभाषी। मृदुभाषी नहीं, मितभाषी। मित शब्द का अर्थ होता है कम। कम बोलने वाले के लिए क्या शब्द हो जाएगा? मितभाषी। ये सही है। चंद्रहास, चंद्रहास किसका पर्यायवाची है? तलवार का। और मुझे लग रहा है रावण की तलवार का नाम भी चंद्रहास ही था, तो यहाँ चंद्रहास का पर्यायवाची शब्द क्या है? तलवार है। और मैंने पर्यायवाची ये कराया आपको, तीर भाला धनुष बाण कुछ नहीं है। आगे देखते हैं, निम्न से एक वाक्य जो शुद्ध है, ये इसमें जो चारों वाक्य दिए हैं ये थोड़ा बाहर के हैं, लेकिन मैंने इसमें से दो वाक्य तो मैंने आपको कराए हैं, दो क्या तीनों कराए हैं, और चौथा आप पहचान जाएंगे कि ये सही है। देखिए अनेकों नहीं होता है, मैंने एक उदाहरण कराया था कृष्ण के अनेकों नाम है, तो अनेकों बताया था मैंने, अनेकों नहीं होता है, अनेक अपने आप में बहुवचन शब्द है। हीरे का मूल्य नापा नहीं जा सकता, मैंने बताया था जी किसी का मूल्य अगर बात होगी तो आंका हो जाएगा। क्या हो जाएगा कि हीरे का मूल्य आंका नहीं जा सकता। नापना मापना किसी वस्तु या पदार्थ की होती है, लिक्विड होगा, मैंने बताया था कब नापा जाएगा और कब मापा जाएगा। यदि लिक्विड होगा, कोई द्रव होगा, द्रव्य होगा, तो फिर क्या हो जाएगा, वो आ, क्या हो जाएगा, नापा जाएगा।
नहीं वो मापा जाएगा। और यदि कोई व, कोई वस्तु है या फिर ज़मीन नापनी है तो वो नापा जाएगा, ठीक है, यही अंतर इन दोनों में। तो यहाँ पर इसका शुद्ध शब्द शुद्ध वाक्य कौन सा है? बिना टिकट यात्रा दंडनीय है, ये बिल्कुल शुद्ध है। यहाँ पर अनेकों गलत है, मापा आका नहीं, आप केवल इतना ही, देखिए केवल भी लगा है, ही भी लगा है, दोनों दोनों का प्रयोग नहीं हो सकता, या तो केवल लगेगा या ही लगेगा। आप केवल इतना काम कर दीजिए या आप इतना ही काम कर दीजिए, ये सही है, लेकिन दोनों का प्रयोग नहीं होगा। चौदहवां देखते हैं, गोधूम का तद्भव शब्द है, मैंने बताया था गोधूम का क्या होगा? गेहूं, गेहूं हो जाएगा, गोधूम का तत्सम गेहूं। नैसर्गिक का विपरीतार्थक शब्द है नैसर्गिक, नैसर्गिक का होता है कृत्रिम, नैसर्गिक का विलोम क्या हो जाएगा? कृत्रिम, ठीक है। जीभ का पर्यायवाची है, यहाँ पर देखिए जीभ का पर्यायवाची जो है दिए विकल्प हैं वचन, ध्वनि, रसना। क्या है? रसना जो है वो जीभ का पर्यायवाची है, इसका भी उत्तर सही है। सत्तावन देखते हैं, प्रयागराज में दसवां व्यक्ति कोरोना पीड़ित है, ठीक है। अब यहाँ पर बहुत कंफ्यूजन है, मैं आपको बता दूं, आवृत्तिवाचक बिल्कुल नहीं है, गुना इस प्रकार से यदि होता तो होता, गणनावाचक भी नहीं है, गणना प्रथम द्वितीय तृतीय चतुर्थ पंचम इस प्रकार से है तो गणनावाचक होता है, समुदायवाचक भी नहीं है, दसवां व्यक्ति इस प्रकार से नहीं, मेरे हिसाब से क्रमवाचक है और देखिए यही इसका उत्तर ठीक है, क्रमवाचक बताया गया है दसवां व्यक्ति, ठीक है, और ये क्रमवाचक विशेषण है, ठीक है, कौन सा है? क्रमवाचक है, दसवां व्यक्ति। आगे देखते हैं तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। अट्ठावनवां देखते हैं, इसमें खेलना शब्द से बना विशेषण है, तो ये है खिलाड़ी, खेलना से क्या बना है? खिलाड़ी बना है। आगे देखते हैं, निम्न में से कौन सा शब्द विशेषण नहीं है, ठीक है, विकल्प है अकूत, अचार, अकर्ण और अचंड, ठीक है। मैंने जो आपको ट्रिक बताई थी वो यहाँ पर यूज करिए। अकूत धन, कितना धन? बहुत, अकूत धन यानी विशेषण हो गया, इसको नहीं कंसिडर करना है। अकर्ण, अकर्ण यानी जिसके कान न हो, कर्णहीन, अकर्ण व्यक्ति, अकर्ण जीव, ठीक है, अकर्ण मतलब जिसके कान न हो, ठीक है, कर्णहीन व्यक्ति, तो यहाँ पर अकर्ण भी विशेषण है। अचंड, अचंड का मतलब होता है कह सकते हैं जो बहुत रुद्र रूप में ना हो, जो सौम्य हो, ठीक है, अचंड को सौम्य कह सकते हैं आप, और अचंड और सौम्य दोनों ही विशेषण है। अचार जो है, अचार देखिए अचार और आचार में अंतर है, यहाँ पर अचार जो है वो संज्ञा वाला है जो खाया जाता है घर में रोटी के साथ, ठीक है, तो ये अचार जो है ये संज्ञा है, विशेषण नहीं है, विशेष्य है, तो इसका उत्तर उनसठ का बी होगा, ठीक है, क्या होगा? ये विशेषण शब्द नहीं है, अचार इसका होगा। और अंतिम है साठवां, अधीन, आधीन, बहुत बार मैंने कराया है अधीन, ये शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? शुद्ध वर्तनी वाला शब्द इसमें है अधीन, बी। आप लोग बताइए, आप लोग मुझसे जुड़कर आपके हिंदी में कितने प्रश्न सही हुए और मैंने जो कराए थे उनमें से हिंदी में साठ में से कितने प्रश्न आपके फंसे हैं और ये पेपर आपका कैसा रहा। कटाफ पर चर्चा इसके बाद में एक वीडियो बनाकर मैं कर दूंगा। इसके बाद जो ग्रुप बना हुआ है उसमें आप जुड़ जाइए, मेंस की तैयारी अभी से स्टार्ट कर दीजिए। आप लोगों को एक सेफ कटाफ जो है वो बताएंगे, क्योंकि जीएस का प्रश्न पत्र कठिन था, तो जिसने भी यहाँ पर पचपन प्लस कर दिया होगा, और मुझे पूरी उम्मीद है कि जो साथी मुझसे जुड़े थे और गंभीर रूप से तैयारी की है उनमें से नब्बे प्रतिशत साथियों ने पचपन प्लस किए होंगे, ठीक है। कई लोगों ने तो मुझे मैसेज करके बताया है कि उनके अट्ठावन उनसठ अंक आ रहे हैं, एक ही या दो प्रश्न गलत हुए हैं। मुझे उम्मीद है कि जो भी मुझसे जुड़ा था उसके पचपन प्लस अंक अवश्य होंगे।
ठीक है, तो आप लोग बताइए कमेंट बॉक्स में कि आपके कितने प्रश्न ठीक हो रहे हैं। धन्यवाद।